रिविजन एसे करो फिर देखना है एक्जाम से पहले तुम एक्जाम दिल आ चुके एक्जाम का डर खाता हम मुझे एक्जाम में इंट्रेस्ट कभी नहीं था शायद तुम लोगों भी नहीं है लिकिन खुद को पहचानने के लिए थोड़ी से दर्द सहना जरूरी है मैं एक्जाम बोलता हूँ लाइना खुद को पहचानने के लिए थोड़ा दर्द सहना जरूरी है सो थोड़ा सा दर्द सहो जैसे मुझे लगा कि मैंने मैंने कितने घंटे का तीन घंटे का टाइम लिमिट रखता था क्योंकि एक्जाम को वही टाइमिंग है ठीक है बता दूँ शुरुवात में ऐसा हुआ कि क्वेशन्स सौल करने बैठा तीन घंटे में चार घंटे या पांच घंटे में सौल हो रहा है पूरे कॉशन्स ठीक है अब वह दिन आ गया है कि आज जाओ क्या करोगे यह मैं आपको एक बात बता तो इग्जाम के लिए क्या करोगे ठोड़ा सा धे हान देना ना एक्जाम के लिए कैसे प्रिपेर हो गया एक्जाम प्रिपेरेशन कैसे करो गया थोड़ी सी बास समझो आपने ये सोचा कर मेरा केमिस्ट्री का एक्जाम है समझ रहो केमिस्ट्री का पेपर है कितने बज़े आपने सेट किया कितने बज़े रहती तुमारी exam बिटो ये बास सुन लो तुम लोग कुछ भी कर लो अगर ये बात नहीं सुनोगे तो exam के दिन पस्ता हो गया जो line बोल रहो हो ते हाँ से सुनो क्या बोला मैं क्या कर रहा है आपको बोलो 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 एक्जाम का टाइमिंग क्या दिया है तुमारे यहाँ 9 से दिया है चलो ठीक है तो आप 9 से कितने बज़ तक दिया है 12 तो 9 to 12 YES 9 AM to 12 PM ठीक है इतने टाइम दिया गया इतने टाइम दिया गया है सुबह 9 से 2 बहर 12 बज़े की बीच आज तै करो कि मझे कल नौ बजे एक्जाम के लिए निकलना है केमिस्ट्री का फिजिक्स का तो आज अपने इस टाइम को इस तरह सेट करो कि मैं अब चप्टर वान, टू, त्री, फॉर, फाइव, सिक्ट, सेवन, एट, नाइन, टैन, एलेवन, ट्वेल, थर्टीन, फॉर्टीन, फिफ्टीन और सिक्स्टीन का रिविजन कर लूँ आज रिविजन करने का मतलब यह नहीं होता है कि एक चीजों को पढ़ना रटना है चप्टर वन में से मैं क्या भूल सकता हूँ पहले एक बदर कौपी अपने पास है उसको पलट की देखो, जो, जो, मैं कर सकता हूँ नहीं कर सकता है यार, इसको रटना हूँ मार लो, पढ़ लो, याद कर लो, जो करना है कर लो डर लग रहा है कि इसमें फिर मैं भूल जाओंगा यह आप सेट करो कितने टाइम के अंदर इसको रिवीजन कर सकते हो आपको लगता होगा यह प्रैक्टिकल नहीं है सूचना यह प्रैक्टिकल है क्योंकि साल भर आपने क्या किया जख मारा तो नहीं होगा लाइं पर जहां दो साल भर जहक मारे तो पोसिबल नहीं है साल भर आप समझे सीखे, पढ़े, मेहनत किये तो अपने मेहनत पे क्यों उखली उठा रहे हो ये पूरी तयारी आप बारा घंटे के अंदर कम्प्लीट करो बसम्याई फिर ये बारा घंटे के अंदर हो गया तो आपको डर लग रहा था ना क्या के भूल जाओगे बोलो तो क्या करो भूल जाओगे तो क्या करो यहां पर फिर से आप कम से कम चार घंटे और ले लो फिर आराम से सो जा टोटल क्या कितने घंटे किये सोला गंट है जिसमें खाना पीना सब इंक्लूड नहीं बटा देहान रुखो ठीक है प्योर टाइम सोला गंट है अपने आपको आपने एक सजा दिया मेहनत पेलाए माइन कॉंसेंटरिट करने के लिए तयार किये फाइनल ये होगा कि जब दूसरे दिन आप निकलोगे कितने बचे क्लास के लिए अपने रूम में आओगे एक पेपर अनसल्व पेपर आपने देखा नहीं उस पेपर को कभी ओपन करो, सॉल्व करो नौ से जैसे बारा बचता घंटी बजाओ बंद कर दो तुमने उतने मिनिट के अंदर कितनी चीज लिखा है, चेक करो कितने मार्स आए, चेक करो 100% शूर है कि एन्वल एक्जाम में अगर आपने यहाँ पे 70% मार्स हांसिल कियो होंगे तो एन्वल एक्जाम में लगबख 70% ही आएगा लगा लो शर्त ज्यादा उपर न ज्यादा नीचा बासमारी है अगर तुमने 90 निकाला हो तो 90 आएगा, अब इसमें क्या होता है ध्यान रखो, जितना 99 भी करोगे तो 99% आएगा अब बोलो सारी, इस कोशन को मैंने पहले देख लिए था, इसलिए आगया मार्क्स थोड़े कम होंगे एन्वल में एन्वल में कभी कम नहीं होते है, थोड़ा सा प्लस करके ही आएगा मार्क्स, अगर तुमने सेडियूल को पार्क गया, तो अगर मैं एक बात बता दूँ, 70 से तो नीचे आएगा नहीं, 70 से उपर ही आएगा, ठीक है और मैं यहाँ पर कह दूँ, थोड़ी सी बात कह दू, 70, 73, 75 की परसंट के आसपास आएगा यहाँ पर अपने 70 लाया, इमानदारी से चेक करना, इमानदारी से कोशिश करना आपके मार्क्स उपर ही आएगे दिहार रखना यहाँ पर भी अगर 90 आपको दिखाई दे रहा है तो 95 के आसपास आपका जाएगा, 5 परसंट थोड़ा इंक्रिस होके ही आएगा आपके मार्क्स कोई नहीं खाते हैं, आपका नंबर कोई नहीं काटता ही जहार रखो इमानदारी आपमें होनी चाहिए यह काम करके देख लोया सबसे पहला काम मैंने जो बोला वो करके देख लोया कल परिक्षा है क्या बोला मैंने, कल परिक्षा है दिमाग को सेट करो रिविजन एसे करो फुल रिविजन, क्योंकि साल पर तो पढ़े हो न एक दिन में तो ऐसा नहीं किया आज मैं एक घंटे-दो घंटे में इस चप्टर को पढ़ तो ऐसा नहीं एक तम टार्गेट करो घंट करो अधरगेट करो तो ट्रगेट करो देखना है एकजाम से पहले तो मैं एकजाम दिला चुके एकजाम कर डर काता सब ड़ा किमिस सां डर ओधौए है ईससे बोल रहे हैं हमने किया है यार अपने इ conjunile और तारा बताया मैंने में पर जाते गया, क्योंकि मैं समय के साथ सीखते गया, समय के साथ सोचते गया, समय के साथ लाइफ जीने का तरीका सोचते गया मेरे ग्राफ कभी कम नहीं हुए है, चाहे लाइफ जीने की बात करो या जैसे भी करो life हमेशा मेरा graph उपर गया, graph कभी नीचे नहीं गया, तुम तो देख रहे हो यार हर साल, देख रहे हो कि ने देख रहे हो, दोज साल से तो देखी रहे हो, मेरा graph उपर ही गया, पस, जिंदगी का graph उपर जाना चाहिए यार, फिर एक बड़ ऐसे fly हो, कि चलो, जाते समय लोग कहें यार, वो तो बहुत अच्छे से चीग के गया जा नहीं है रुखना तो किसी को नहीं है समझ रहो ना बेतर ग्राफ तैयार करो 100% आपको लोग पसंद भी करेंगे, आप खुद को पसंद करने जिसने शुरू करत question को बेटा दिल में जो डर रहता न एक दम यार क्या कर रहो, छोड़ो छोड़ो बहतर हो, बहतर बन के दिखाओ समझ मा आगी क्या करना बेटा एक एक स्टप मैं है, मैंने क्या क्या कहा कर लो, कल है यार अचानक सोच लो, कल है मेरा chemistry कल है मेरा फिजिक्स कल मैं सब कर लो फिर हर दिन फिर जैसे ये पांस दिन सर मेरे पांस दिन ऐसे बर्बाद हो जाएगा अरे बर्बाद नहीं हो रहा है सोच के चलो जो जो कोशन आप सिर्फ नहीं बना अब भीड़ जाओ उस कोशन के लिए क्या चाहिए आपको अंसाल पेपर चाहिए ना YouTube में दूँगा मैं आपको शुरू कर तो कल से तो सोच लो अंसाल पेपर मिल जायेगा निकालो अंसाल पेपर बनो गैस पेपर दूँगा बनो बह Sever करने दिखा पके तो चलिए यही कहते हैं कि अब का इस साल का एक्घ्जाम कि कुछ बच्चे ये भी सोच लो कि 95 मार्क्स देगा और कुछ बच्चे ये सोच लो कि 99 प्लस मार्क्स देगा हर बच्चे अपने इस तर पर सोच लो बड़ा सोचोगे तो कम से कम थोड़ा तो नीचे मिलेगा नीचे सोचोगे तो पता चला नीचे जमीन से और नीचे मिल गया थोड़ा उपर ही सोच लो तीक है तो आज की क्लास आज की बात है यहीं तक धन्यवाद तेंक यू और जिन लोगों को अपने कोर्स पूरा करना है कोर्स लेना है उनके लिए विद्यकुल.com में मेरा पूरा कोर्स अवेलेबल है अच्छे से पढ़ सकते हैं अच्छे से सीख सकते हैं और आगे पढ़ सकते हैं तो धन्यवाद, थैंक यू क्या आप इसी प्रकार से आसानी से केमिस्ट्री सीखना चाहते हैं यदि हाँ तो विद्यकुल.com में आ जाईए विद्यकुल.com में आ जाईए मेरे सारे विडियोस वहाँ पे मिलेंगे इसके लिए आपको इस नमबर पे डायल करना होगा यहाँ पर मिलेगा कम्प्लीट विडियो लेक्चर जैसे जाईनिंग करेंगे आपको पूरा का पूरा A to Z क्लास मिल जाएगा निव अपडेट्स हा रहे हैं नए विडियो भी उसमें शामिल होती जा रही है साथ में कम्प्लीट नोट्स मिलेगा डॉट सेशन होगा आप अपनी क्लास में बेतर से बेतर करने के लिए अपनी अच्छे पर्फर्फमेंस देने के लिए आपाएं तो आप हमारे विद्यकुल.com में शामिल हो जाएए